Hello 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 hello. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है यकीन नीट 3.0 बैच के अंदर। मेरा नाम है तनुज बंसल और मैं फिर से वापस आ गया हूं भाई आपके सामने क्लास लेके। तो आप सभी का बहुत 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 स्वागत है एक बार फिर से। जी हाँ, हम्म, स्वागत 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 स्वागत। आवाज़ सही आ रही है? आवाज़ सही आ रही है? अच्छे से देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो? पहले बता दो यार। <laughs> हाँ, फिर से आ गया मैं यार, फिर से आ गया भाई। खुद से नहीं आया मैं, खुद से नहीं आया, लाया गया है, ज़बरदस्ती लाया गया है। हम्म, बोला गया कि क्लास कैंसिल नहीं होनी चाहिए, तो अब केमिस्ट्री की क्लास आपकी कैंसिल हुई तो मैं फिर से वापस आ गया यार। सर चीटिंग है, चीटिंग है। हाँ है तो सही, लेकिन मेरी तरफ से नहीं है भाई, मैं नहीं चाहता था आपको दुख देना। <laughs> हाँ यार, चलो कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, है ना, अपन मज़े से पढ़ेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कोई नहीं, ज़्यादा नहीं, दो घंटे नहीं पढ़ाऊंगा, दो घंटे नहीं पढ़ाएंगे, ठीक है। हाँ वैसे भी दो घंटे नहीं पढ़ पाएंगे, चार बजे तक मैक्सिमम, बाकी देखते हैं, ठीक है ना, बाकी देख लेंगे जितना अपन से हो पाएगा, है ना, कोई टेंशन नहीं है। आ जाओ, तो इस लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं एक बार देख लेते हैं। Parallel and perpendicular axis theorem, ठीक है जी, पैरेलल और परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम के बारे में बात करने वाले हैं हम, ठीक है ना। तो इसके बारे में बात करेंगे आज के इस लेक्चर में। सबसे पहले पिछले लेक्चर में जाते जाते, ठीक है ना, अभी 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 हमने पढ़ा है तो अभी रिवीजन करने का तो कोई सेंस बनता नहीं है, लेकिन हाँ मैं आपको जो है अभी की जो चीजें हम लास्ट टॉपिक जो पढ़ रहे थे एक बार उसके बारे में मैं आपसे बात कर लेता हूं। क्या टॉपिक पढ़ रहे थे भैया? टॉपिक का नाम था पैरेलल एक्सिस थ्योरम, ठीक है ना, टॉपिक का नाम था पैरेलल एक्सिस थ्योरम। तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे, ठीक है ना। तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम के बारे में हमने क्या डिस्कस किया था आपको याद होगा कि जैसे अगर कोई बॉडी है, ठीक है ना, अगर कोई बॉडी है उसके सेंटर ऑफ मास से कोई एक्सिस पास कर रही है और कोई दूसरी एक्सिस है, कोई दूसरी एक्सिस है डी डिस्टेंस पे, ठीक है ना, दूसरी एक्सिस है डी डिस्टेंस पे, तो उसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो होगा ICM plus M into D square, है ना, plus M into D square. तो आईसीएम में आप एम डी स्क्वायर ऐड करोगे तो आपके पास वो रिजल्ट निकल करके आ जाएगा, ठीक है ना। ये चीज हमने यहाँ पे की थी, I hope, uh, ये चीज आपको क्लियर होगी, ठीक है ना। I is equals to ICM plus M D square, ठीक है ना। ये आपकी पैरेलल एक्सिस थ्योरम है जो मैंने आपको बताई थी। ये कोई भी दो एक्सिस हो उसके लिए नहीं लगाई जा सकती। पहली बात तो इसके लिए कंडीशन मैंने आपको बताई थी कि पैरेलल एक्सिस ही होनी चाहिए और इनमें से एक एक्सिस, इनमें से एक एक्सिस पास करनी चाहिए किसके थ्रू, सेंटर ऑफ मास के थ्रू। इनमें से एक एक्सिस पास करनी चाहिए किसके थ्रू, सेंटर ऑफ मास के थ्रू पास करनी चाहिए, तब हम इस थ्योरम को लगा सकते हैं। चैट चैट क्लियर है जी, ठीक है। हम्म, तो तब हम इस केस में उस पर्टिकुलर थ्योरम को लगा पाएँगे, I is equals to ICM plus M D square. Parallel axis होनी चाहिए और एक एक्सिस सेंटर ऑफ मास से पास होनी चाहिए, ठीक, ओके, क्लियर है। हाँ, इसका यूज करेंगे भैया आप, ठीक है ना। सर आप छोटे लग रहे हैं, हाँ इसमें पोडियम नहीं है ना यार, हाँ इसमें पोडियम नहीं है अभी, क्योंकि वैसे जनरली जो है मेरी क्लास सेम स्टूडियो में ही होती है रोज़, है ना, लेकिन आज क्योंकि अभी मेरे को बिल्कुल अभी पता चला है ना, डेढ़ बजे जैसे ही मैंने क्लास ख़त्म करी तभी पता चला कि सर आपको एक और क्लास लेनी है, बच्चों को और टॉर्चर करना है। मैंने कहा अच्छा भाई ले लेते हैं फिर क्लास, है ना, अब क्या करें कि सर लेनी ही पड़ेगी। मैंने मना करने की कोशिश की, नहीं सर नहीं सर क्लास तो लेनी ही पड़ेगी सर, ऐसा हम बच्चों को खुला नहीं छोड़ सकते, हम नहीं चाहते कि बच्चे दो से चार के बीच में फ्री बैठे, है ना, हम नहीं चाहते, तो आपको क्लास तो लेनी पड़ेगी। उनका ठीक है यार <laughs> चलो कोई बात नहीं, ठीक है ना, हँसते खेलते पढ़ेंगे, कोई इतनी टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। चलो अब ध्यान देना, एक स्पेशल पॉइंट जो मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं। Of all the parallel axes, of all the parallel axes, the moment of inertia will be minimum about the axis passing through the center of mass. ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको कहना क्या चाहता हूं कि भाई जितनी भी पैरेलल एक्सिस दे रखी हैं, मान लो एक बॉडी है, ठीक है ना, कोई भी बॉडी मान लो, जैसे ये बॉडी है, ठीक है ना, इनमें से इस बॉडी से तीन चार एक्सिस पास कर रही है, मैंने तीन एक्सिस बना दी, तीन एक्सिस बना दी, ये इसका सेंटर ऑफ़ मास है, ठीक है ना? ये फ़र्स्ट एक्सिस हो गई, ये सेकंड एक्सिस हो गई, ये थर्ड एक्सिस हो गई, ठीक है ना? इनमें से जो मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया मिनिमम आएगा, वो सेंटर ऑफ़ मास वाली एक्सिस का होगा भाई। ध्यान देना, क्योंकि आई क्या होता है? ICM plus MD square देखो, किसी भी और एक्सिस के अबाउट अगर आपको मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया निकालना है, किसी भी और एक्सिस के अबाउट ठीक है ना? किसी भी और एक्सिस के अबाउट अगर आपको मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया निकालना है तो आपको आईसीएम में कुछ ऐड करना पड़ेगा। किसी भी और एक्सिस के अबाउट अगर आपको मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया निकालना है तो आपको आईसीएम में कुछ ऐड करना पड़ेगा, फिर जाके मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया उस एक्सिस के अबाउट आएगा। इसका मतलब सबसे कम किसके अबाउट होगा? सोचो भाई जरा, इसका मतलब सबसे कम किसके अबाउट होगा? Moment of inertia centre of mass वाली एक्सिस के अबाउट मिनिमम होगा। अगर आपको किसी बॉडी के थ्रू पास करने वाली बहुत सारी एक्सिस दे रखी हो तो moment of inertia centre of mass वाली एक्सिस के अबाउट मिनिमम होगा। क्यों? क्योंकि बाकी एक्सिस में कुछ ऐड करना पड़ेगा, है ना? बाकी एक्सिस का मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया निकालने के लिए कुछ ऐड करना पड़ेगा। तो अगर कुछ ऐड करना पड़ेगा तो ऑब्वियसली ज़्यादा हो जाएगा वो, ठीक है ना? ऑब्वियसली क्या हो जाएगा? ज़्यादा हो जाएगा भाई। क्लियर है भाई? तो मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया सबसे कम, अब आप मेरे को बताओ, कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ वन टू थ्री में से किसके अबाउट मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया सबसे कम है भाई? वन टू या थ्री, तीनों एक्सिस आपस में पैरेलल हैं, ठीक है जी, आपस में तीनों एक्सिस पैरेलल हैं, तो बताओ मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया किस एक्सिस के अबाउट मिनिमम होगा? बताओ बताओ बताओ। बढ़िया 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 बढ़िया, बिल्कुल। आई टू, मैं आपसे बात करूँ I one, I two, I three, ठीक है ना, तो I two will be minimum, इन तीनों में से आई टू सबसे कम होगा, ये बात की गारंटी है, ठीक है ना, ये बात की क्या है, गारंटी है। क्लियर हो रही है बात? अच्छा जी, इसका ग्राफ भी बनाया जा सकता है, पता आपको? इसका मैं ग्राफ भी बना सकता हूं, आई का with respect to distance D मैं ग्राफ बना सकता हूं पैरेलल एक्सिस के लिए, बहुत सारी पैरेलल एक्सिस के लिए with respect to distance D इसका जो ग्राफ बनता है वो ऐसा बनता है भाई। इसकी शेप आपको किसी के तरीके की नजर आ रही है क्या? किसी तरीके की शेप आपको नजर आ रही है क्या? ये पैराबोला होता है बेटा। डी की वैल्यू जीरो पुट करोगे, इस इक्वेशन को देखो, डी की वैल्यू जीरो पुट करोगे तो ये वैल्यू आएगी आईसीएम, ठीक है ना, आईसीएम, ये सेंटर ऑफ मास वाली एक्सिस है। जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ता चला जाएगा, चाहे आप इधर जाओ चाहे आप इधर जाओ। आपको ग्राफ पैराबोला क्यों लग रहा है सर?
आ, क्या आपको पता चल रहा है कि ये पैराबोला होगा? <clears throat> बोलो। जब y proportional to x square आता है तो ग्राफ पैराबोला होता है। अब देखो moment of inertia y axis में शो किया गया है, moment of inertia y axis में शो किया गया है और डिस्टेंस d जो है वो x axis में शो किया गया है, ठीक है ना। डिस्टेंस d जो है वो x axis में शो किया गया है भाई, ठीक है ना। Moment of inertia y axis में, डिस्टेंस d जो है वो x axis में। तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे डिस्टेंस d का स्क्वायर है, ठीक है ना, दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे डिस्टेंस d का स्क्वायर है। तो y is proportional to क्या है, x square, y x square के प्रोपोर्शनल है, तो इसका मतलब ग्राफ कैसा होगा, पैराबोलिक होगा। ये सेंटर है बेटा, ये सेंटर ऑफ मास है, ठीक है ना। जहां पे d zero है ना, d की वैल्यू जीरो पुट करो इसमें, d की वैल्यू जीरो पुट करो तो सेंटर ऑफ मास वाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। ये सेंटर ऑफ मास है, जितना इधर जाओगे तो भी बढ़ेगा, इधर जाओगे तो भी बढ़ेगा, दोनों तरफ बढ़ेगा। बोलो क्लियर हुआ? ये ग्राफ क्लियर हुआ भाई? पैरेलल एक्सिस थ्योरम का ग्राफ क्लियर हुआ? हम्म, जो लोग अभी आए हैं मैं आपको बता दूं भाई, क्योंकि आज आपकी केमिस्ट्री की क्लास कैंसिल थी, ठीक है ना, तो इसलिए मुझे कहा गया कि आप ले लीजिए क्लास, ठीक है ना, तो अपना कोर्स भी बढ़ जाएगा देखो आगे, ठीक है ना, तो थोड़ा बहुत हम पढ़ भी लेते हैं, ठीक है ना। ज़्यादा टॉर्चर मैं आपको नहीं करूंगा, इतनी मेरी ज़रूर कोशिश रहेगी, ठीक है ना। तो सेंटर ऑफ मास वाला जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया ये हमने यहाँ पे निकाला है, ठीक है ना, और उसका ग्राफ बनाया है, ठीक है ना। मोमेंट ऑफ इनर्शिया का एक्स एक्सिस के साथ या डी डिस्टेंस के साथ हमने ग्राफ यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया है। I hope that should be really really clear to you, इसमें कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। क्लियर है भाई? तो सभी एक्सिस में से मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो मिनिमम होगा वो सेंटर ऑफ मास वाली एक्सिस के अबाउट होगा और ग्राफ की जो शेप होगी वो पैराबोलिक होगी। ओके, चलो, हाँ, I hope आप समझ गए होंगे। जैसे मान लो एक क्वेश्चन आ गया, चलो मैं आपको क्वेश्चन कराता हूं। The equation for all the for moment of inertia about for about all the parallel axes, all the parallel axes passing through body, passing through body is I is equals to 2x square minus 4x plus 17 kg meter square. Find the x coordinate, find the x coordinate where, where I will be minimum, जहां पे I minimum होगा, ठीक है जी, जहां पे I minimum होगा भाई, ठीक है ना। तो वो x coordinate बताइए, वो x coordinate बताइए जहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिनिमम होगा। मैं आपको ऑप्शन दे देता हूं, आपकी सहायता के लिए आपको ऑप्शन दे देता हूं, ठीक है ना। तो x is equals to 1, x is equals to 2, x is equals to 4 या x is equals to 17, ठीक है ना। x is equals to 1 meter, ये मीटर में है, 2 meter, 4 meter, x is equals to 17 meter. एक थोड़ा सा अलग टाइप का क्वेश्चन है ये, है ना, टीबी स्पेशल क्वेश्चन है, अलग टाइप का क्वेश्चन है भाई, थोड़ा सा स्पेशल क्वेश्चन है, अलग टाइप का क्वेश्चन है। पढ़िए इसको और जवाब देने की कोशिश कीजिए, ठीक है ना। इसको पढ़िए और जवाब देने की कोशिश कीजिए। करो भैया, करो करो करो, चलो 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 चलो, पढ़ लो एक बार क्वेश्चन को, फिर मैं पोल यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ आपके साथ ताकि आप जवाब दे पाओ। लो पोल ऑन कर दिया आप लोगों के लिए, पोल ऑन कर दिया भाई। करो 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 करो, देखो जरा कुछ अलग टाइप का क्वेश्चन है। हाँ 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 हाँ, यस यस यस, हाँ क्लास बेटा तकरीबन 2:23 पे स्टार्ट हुई है हमारी, दो बज के तेईस मिनट पे। हम्म, तकरीबन तकरीबन।
क्या तीन मिनट का पोल लग गया क्या? छोटा ही तो है पोल। चलो देखो यार, कोई भी बॉडी हो, कोई भी बॉडी है, ठीक है ना, जैसे मैं रॉड मान लेता हूं, ठीक है ना, रॉड मान ली मैंने, ठीक है। अब ये रॉड का x is equals to zero है, ये रॉड का x is equals to zero है, तो आपसे पूछा जाएगा कि कौन सी इनमें से कौन सी एक्सिस है जिसके about moment of inertia minimum है, तो उसका आपको x coordinate बताना है बेटा। जिसके about moment of inertia minimum होगा उसका आपको x coordinate बताना है। अब बेटा, अब यहां पे कैसे करें सर? मोमेंट ऑफ इनर्शिया की इक्वेशन दे रखी है आपको एक्स एक्सिस के साथ, ध्यान से सुनो बेटा, यानी कि moment of inertia X axis पे डिपेंड करता है, एक्स के कोऑर्डिनेट पे डिपेंड कर रहा है, तो आपको एक्स का वो कोऑर्डिनेट बताना है जहां के about moment of inertia minimum आए। आपको पता है एक कंसेप्ट है मैक्सिमा मिनिमा का, मैक्सिमा मिनिमा का कॉन्सेप्ट पता है? हाँ, अगर आपको आई मिनिमम चाहिए, अगर आपको आई मिनिमम चाहिए तो मैक्सिमा मिनिमा के लिए उसका differentiation is equals to zero आना चाहिए। बताओ बेटा, बोलो बोलो बोलो, मुझे आई की मिनिमम वैल्यू चाहिए तो आई की मिनिमम वैल्यू मुझे कब मिलेगी? बताओ भाई कब मिलेगी, है ना? मैक्सिमा मिनिमा के हिसाब से जब हम डिफरेंशिएट करके is equal to zero put करते हैं तब मिलती है। बस कर दो इसको, d I by D x निकालो, टू तो कांस्टेंट है, एक्स स्क्वायर का two x minus four constant है, एक्स का वन और सेवनटीन का जीरो, तो ये बन गया फोर एक्स माइनस फोर, इसको पुट कर दो जीरो, है ना, जीरो पुट कर दो, तो ये बन गया four x is equals to four, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, वन। यानी कि जिस एक्सिस के about moment of inertia minimum होगा उसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, x is equals to one. बोलो भैया, x is equals to one के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका क्या आएगा, मिनिमम आएगा भाई। X is equals to one answer है जिसके about moment of inertia minimum होगा, ठीक है ना। इसका मतलब वही सेंटर ऑफ मास भी होगा, क्योंकि सेंटर ऑफ मास के अबाउट ही मिनिमम होता है। तो अगर आपसे सेंटर ऑफ मास पूछा जाए कि सेंटर ऑफ मास का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है तो क्या बोलोगे भाई? अगर आपसे सवाल थोड़ा डिफरेंट तरीके से पूछ ले कि सेंटर ऑफ मास का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है तो क्या जवाब दोगे? X is equals to one, यही तो है, है ना। X is equals to one के about he moment of inertia minimum है, इसका मतलब सेंटर ऑफ मास का एक्स कोऑर्डिनेट भी यही है। बोलो भाई, क्लियर हुआ?
बोलो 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 बोलो। हाँ समझ में आनी चाहिए बात, ठीक है जी। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, गलत हो गया। <laughs> बेटा x की वैल्यू पुट करके देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, उसमें तो लंबा लग जाएगा। आप x की वैल्यू पुट कर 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 देखोगे तो कोई फायदा नहीं। हमने मैक्सिमा मिनिमा पढ़ा हुआ है, तो डिफ्रेंशिएट करो, is equal to zero put करो, आपके सामने आंसर होगा, ठीक है। हम्म। चलो आगे बढ़ते हैं। परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम करेंगे, लेकिन उससे पहले एक टॉपिक है, ठीक है ना, वो कर लो आप, ठीक है ना। परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम भी करेंगे, लेकिन उससे पहले एक टॉपिक है, उसको समझते हैं। आपको पता है कि अगर रॉड का moment of inertia perpendicular axis के अबाउट देखा जाए, ठीक है ना, परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट देखा जाए, यानी कि 90 डिग्री का एंगल हो और सेंटर ऑफ मास से एक्सिस पास कर रही है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M L square by twelve. अगर 90 डिग्री का एंगल है तो moment of inertia M L square by twelve होता है। लेकिन सर अगर इसके अलावा कोई और एंगल हो तो, इसके अलावा कोई और एंगल हो तो, मान लो ऐसा है, समझ पा रहे हो कि रॉड जो है वो टिल्टेड है, कोई एंगल थीटा है, एक्सिस के साथ एंगल क्या है, थीटा है। Theta is the angle between rod and axis, 90 degree नहीं है, 90 डिग्री नहीं है। तो इसमें आप क्या यूज करोगे, L की जगह पे L sine theta use करोगे, ठीक है ना। यहां पे चेंज होके आ जाता है, I हमारे पास आ जाएगा M A M by twelve, L की जगह पे L sine theta का स्क्वायर होगा बेटा, L की जगह पे L sine theta का स्क्वायर होगा, ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है ना। बस इस फॉर्मूले को याद करना है, डेरिवेशन में हमें जाने की कोई जरूरत नहीं है। M L square by twelve, तो यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा, ठीक है जी, साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा। इसमें आप देखोगे थीटा की वैल्यू 90 रखोगे यही आ जाएगा बेटा। आप देख लेना इस रिजल्ट में थीटा की वैल्यू 90 डिग्री रखोगे तो आंसर वही आ जाएगा। बोलो चेक करो, चेक करो भाई, L की जगह बस L sine theta रखना है, L की जगह क्या रखना है, L sine theta रखना है। बताओ मुझे क्या इसमें थीटा की वैल्यू 90 रखने से क्या सेम रिजल्ट बन रहा है? थीटा की वैल्यू 90 रखने से, 90 डिग्री रखने से क्या सेम रिजल्ट बन रहा है? हम्म, बोलो भैया। तो याद रखिएगा बस, इसको याद रखना है और कुछ नहीं है। अच्छा एंड के अबाउट, एंड के अबाउट क्या था? अब मान लो आपके सामने क्वेश्चन आ गया, अब इस क्वेश्चन को करना, ठीक है, आप खुद ही बताओगे आंसर मुझे, आप खुद ही आंसर बताओगे। रॉड है, लेंथ एल है, मास एम है, यह एंगल थीटा है, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा? मैं ऑप्शन दे रहा हूं आपको, M L square by three sine square theta, M L square by twelve sine square theta, C option M L square by three sine theta, M L square by twelve sine theta. बता दो बेटा क्या आंसर है। बहुत ही आसान चीज पूछ रहा हूं आपसे मैं, बेहद आसान चीज। रॉड है, थीटा एंगल है एक्सिस का, एक्सिस का एंगल क्या है? थीटा है। रॉड टेढ़ी है बेटा, ये देखो मेरी उंगली को एक्सिस मानो, रॉड टेढ़ी है, है ना, रॉड क्या है? टिल्टेड है। तो बता दो, बता दो, बता दो, लो पोल ऑन कर रहा हूं आप लोगों के लिए, बहुत आसान है। इसको गलत मत कर देना भाई, इसको गलत कर डाला तो फिर लाइफ जिंगा लाला, है ना, अच्छी खासी जिंगा लाला हो जाएगी भैया। Yes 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 sir poll नहीं आ रहा है। अरे भैया आएगा, पोल आएगा, अगर नहीं आएगा तो भैया कमेंट में लिख दो, काफी सारे लोग लिख भी रहे हैं। हिमेश, ऋषिका, रिधिमा, तनीषा, तनु, पल्लवी, सतेंद्र, नवाब, युग, आर्या। 63% लोगों ने सही उत्तर दिया है भाई, 63% लोगों ने सही उत्तर दिया है, तो हमारा आंसर यही है। बिल्कुल सही बात है, एंड से पास कर रहा है बेटा। ये देखो, अगर 90 डिग्री का एंगल होता और एंड से पास कर रही है, ठीक है ना, 90 डिग्री का एंगल होता और एंड से पास कर रही है तो M L square by three, अब यहां पे साइन स्क्वायर थीटा और आ जाएगा बस, ठीक है ना। 90 डिग्री का एंगल होता तो M L square by three होता, ठीक है ना। अब एंगल थीटा है तो यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा लग जाएगा साथ में आके, ठीक है ना। बस ये याद रखना है आपको, और कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर?
हम्म। चलो। चलो एक गाना सुना देता हूँ मैं आपको, ठीक है ना? हम्म थोड़ा सा दो लेक्चर ले रहे हैं आपके तो फिर, है ना? बोर भी हो जाओगे ना, इतने लंबे लंबे लेक्चर से। <laughs> ये गाना सुनाया था क्या मैंने? तेरे नैना वाला? तेरे नैना तेरे नैना। सुनाया था क्या मैंने? सुनाया था? ये वाला तो नहीं सुनाया है ना? <clears throat> गाना my name is Khan picture का सुनाया था क्या? अच्छा। ओके, चलो कोई और गाना सोचते हैं फिर। हम्म ये गाना सुनिएगा, ठीक है ना? ये गाना सुनिएगा, दूसरा गाना है, दूसरा गाना। ये गाना आ, मतलब मेरे हार्ट के काफ़ी करीब है, दिल के काफ़ी करीब है गाना। मैंने <clears throat> और आपके लिए मोटिवेशनल भी है, ठीक है ना? सुनिएगा। कुछ पाने की हो आस आस, कोई अरमा हो जो खास खास आशाएँ। हर कोशिश में हो वार वार, करे दरियाओं को आर पार आशाएँ आशाएँ। तूफानों को चीर के मंजिलों को छीन ले, आशाएँ खिले दिल की, उम्मीदें हंसे दिल की। अब मुश्किल नहीं कुछ भी, नहीं कुछ भी। आशाएँ खिले दिल की, उम्मीदें हंसे दिल की। अब मुश्किल नहीं कुछ भी, नहीं कुछ भी।
उड़ जाए लेके खुशी अपने संग तुझको वहाँ, जन्नत से मुलाकात हो, पूरी हो तेरी हर दुआ, आशाएँ खिले दिल की, उम्मीदें हंसे दिल की, अब मुश्किल नहीं कुछ भी, नहीं कुछ भी। हाँ जी, हम्म, बहुत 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 मोटिवेशनल सॉन्ग है, ठीक है ना। हाँ, मोटिवेशनल सॉन्ग। और ये गाना मतलब मेरे काफ़ी करीब है। मैंने जब पहली बार कॉलेज में परफॉर्म किया था इस गाने पे, तो यही गाना था। कॉलेज में हमारे बैंड बना था एक, मतलब एक म्यूज़िकल नाइट होती थी जिसमें अलग-अलग सिंगर्स जो हैं वो अलग-अलग गाना गाते थे। तो उस टाइम पे मतलब प्रॉपर जैसे गिटार विटार के साथ, तो है ना, गिटार भी था, ड्रम भी था, पियानो भी था, तो सबके साथ मिल के जो है मैंने परफॉर्म किया था। तो उस टाइम पे क्योंकि मैं गाना वाना थोड़ा बहुत सीख रहा था, अभी शुरू शुरू ही किया था, है ना, तो सीख रहा था, तो मतलब that was a good moment. उसके बाद एक दो बार और गाया, तो इसलिए दिल के ज़्यादा करीब है और ये मोटिवेशनल भी है, है ना, आप लोगों के लिए भी मोटिवेशनल सॉन्ग है, अच्छा खासा मोटिवेशनल सॉन्ग है ना। हम्म, हाँ चलो बढ़े आगे। Thank you so much, thank you so much. कोशिश करता हूँ और याद करता हूँ, अगर मेरे को कुछ याद आ गया लिरिक्स वगैरह किसी और के, तो फिर मैं, है ना, सोचता रहता हूँ दिमाग में, थोड़ा सोचता हूँ, ठीक है। हाँ, अभी के लिए आगे बढ़ते हैं यार। क्या है थ्योरम? अगली थ्योरम है perpendicular axis theorem. The next theorem is perpendicular axis theorem. Perpendicular axis theorem क्या है, पढ़ो जरा यहां से। The moment of inertia of a planar body about an axis perpendicular to the plane of the body is the sum of moment of inertia about two mutually perpendicular axes. पता नहीं क्या अंग्रेजी लिखी हुई है भाई, ठीक है ना, जो ये वाहियात अंग्रेजी लिखी हुई है इसको देख लो एक बार, मैं आपको सीधा सीधा मतलब समझा देता हूं, ठीक है। सुनो, कोई भी बॉडी है, ठीक है जी, वो किस प्लेन में पड़ी हुई है? एक्स वाई प्लेन में। किस प्लेन में पड़ी हुई है बेटा? बॉडी का प्लेन कौन सा है? X Y plane. Body in X Y plane, X Y plane में पड़ी हुई है, ठीक है जी। ये एक्स वाई एक्सिस, इसी पॉइंट से जेड एक्सिस निकल रही है, इसी पॉइंट से जेड एक्सिस निकल रही है, जो कि बॉडी के प्लेन के परपेंडिकुलर है। क्या आप ये मानते हो?
कि ये जो z axis होगी वो बॉडी के प्लेन के परपेंडिकुलर होगी? क्या आप मानते हो कि ये जो z axis होगी ये बॉडी के प्लेन के परपेंडिकुलर होगी? मानते हो ये बात? यस सर, बिल्कुल। तो ये z axis जो है वो बॉडी के प्लेन के परपेंडिकुलर है, ठीक है जी, बॉडी के प्लेन के परपेंडिकुलर है। तो परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम ये कहती है कि I Z जो होगा वो आई एक्स और आई वाई का सम होगा। ये परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम है भाई, इसे कहते हैं परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम कि जो z axis के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा वो x और y का सम होगा। अब मैं आपके सामने स्टेटमेंट पढ़ता हूं, ठीक है ना, पहले तो स्टेटमेंट पढ़ता हूं, ठीक है ना, फिर इसकी कंडीशंस भी मैं आपको बताऊंगा कि ये लगाने के लिए कंडीशंस क्या हैं, साथ-साथ मैं कंडीशंस लिखूंगा, ठीक है। चलो सुनो, सबसे पहले बॉडी प्लेनर होनी चाहिए, थ्री डी नहीं होनी चाहिए। Body must be planar. Body कैसी होनी चाहिए बेटा? प्लेनर बॉडी। प्लेनर मतलब टू डायमेंशनल, प्लेनर मतलब टू डायमेंशनल। जैसे क्या सर, जैसे एग्जांपल बता दो सर, जैसे रिंग हो गई, डिस्क हो गई, है ना, स्क्वायर हो गया, रेक्टेंगल हो गया, इस तरीके की चीजें, है ना, जो एक ही प्लेन में आए, जो टू डायमेंशन में आए। अब आप मेरे को बताओ, क्या ये थ्योरम स्फीयर पे लगा सकते हो आप? क्या ये थ्योरम स्फीयर पे लगेगी? नहीं, थ्री डायमेंशनल बॉडी पे ये थ्योरम नहीं लगती। पहली बात, sphere, hollow sphere, cone, hollow cone, solid cone, किसी पे नहीं लगेगी, ध्यान रखना इस बात। अगला, अगला पॉइंट, अगली condition, about an axis perpendicular to the plane of the body. ये वाली z की बात कर रहे हैं, कौन सी एक्सिस की बात कर रहे हैं? Z axis की बात कर रहे हैं, परपेंडिकुलर, ठीक है ना। Is the sum of moment of inertia of body about two mutually perpendicular axis in the plane of the body. यानी कि जो दो एक्सिस बॉडी के प्लेन में हैं, जो दो एक्सिस बॉडी के प्लेन में हैं, अगर उन दोनों के मोमेंट ऑफ इनर्शिया का सम कर दिया जाए तो आपके पास परपेंडिकुलर एक्सिस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। बॉडी के प्लेन में कौन सी दो एक्सिस हैं? एक्स और वाई। तो अगर एक्स और वाई का सम कर दिया जाए तो जेड का आ जाएगा moment of inertia. And passing through the same point as that of axis perpendicular to the plane of the body. Definition बिल्कुल याद मत रखना, मैं सिंपल सी बात यह कह रहा हूं कि उसी पॉइंट से पास करनी चाहिए, तीसरी एक्सिस भी उसी पॉइंट से पास करनी चाहिए जहां से पहली दो कर रही है। यानी कि कहने का मतलब यह हुआ, कहने का मतलब यह हुआ कि all axis must meet at same point. समझ पा रहे हो?
तीनों एक्सिस सेम पॉइंट पे मिलनी चाहिए and perpendicular to each other, ये तीनों आपस में परपेंडिकुलर होनी चाहिए। ये जो भी अंग्रेजी लिखी हुई है इसका सीधा सीधा मतलब है, देखो पहला ये प्लेनर बॉडी के लिए वैलिड है, थ्री डी के लिए वैलिड नहीं है, ठीक है ना। इसमें जो तीनों एक्सिस हैं वो सेम पॉइंट से पास करनी चाहिए, सेम से, तीनों एक्सिस सेम पॉइंट से पास करनी चाहिए और तीनों एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर होनी चाहिए, जैसे कि एक्स वाई जेड, ये तीनों एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। समझ गए भाई? तीनों एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर होनी चाहिए, सेम पॉइंट से पास करनी चाहिए और बॉडी प्लेनर होनी चाहिए। बॉडी कैसी होनी चाहिए? प्लेनर होनी चाहिए। बोलो क्लियर हुआ? बोलो बोलो बोलो, क्या परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम क्लियर हुई? ये अंग्रेजी छोड़ो, ये अंग्रेजी छोड़ो, ठीक है ना, अगर नहीं समझ में आ रही तो छोड़ो इसको, ठीक है ना, ये थोड़ी सी टफ लैंग्वेज है, लेकिन डेफिनेशन मेरे को करवानी थी तो इसलिए मेरे को लिखना पड़ा उसको। समझ में आया कि नहीं आया? हाँ। अच्छा, अगर मान लो, अगर मान लो बॉडी का प्लेन एक्स जेड है, मान लो एक्स जेड प्लेन है बॉडी का, तो क्या फॉर्मूला लगेगा सर? अगर बॉडी एक्स जेड प्लेन में है तो क्या लगेगा सर? फिर लगेगा I Y is equals to I X plus I Z. समझ पा रहे हो? और अगर बॉडी वाई जेड प्लेन में है यार, body plane is Y Z, अगर बॉडी वाई जेड प्लेन में है तो क्या लगेगा बता दो? I X is equals to I Y plus I Z. Clear हुआ है ना? हम्म सर स्क्वायर के बाद क्या लिखा है? रेक्टेंगल बेटा, रेक्टेंगल, रेक्टेंगल। सिंपल सी बात है, अगर बॉडी एक्स वाई प्लेन में है तो I X plus I Y I Z बनेगा, अगर एक्स जेड प्लेन में है तो I X plus I Z I Y बनेगा, और अगर वाई जेड प्लेन में है तो I Y plus I Z I X बनेगा। सिंपल सी बात है, ठीक है ना। जो जिस प्लेन में है, ठीक है ना, उसके हिसाब से थ्योरम लगेगी। क्लियर? हम्म, ठीक है। सर नोट्स पिछले लेक्चर के गलत अपलोड हो गए हैं, मैं चेंज करवा दूंगा बेटा, मैं चेंज करवा दूंगा, don't worry, I will get it change. ठीक है। हम्म, आ जाओ आगे। अरे जादुई पेन यूज करें क्या? ओ, जादू, मजा आता है इसको यूज करने। जादू, मिट जा, चला गया ना। <laughs> सही है, अच्छा पेन है। चलो अब इसका यूज सीखते हैं, इसका यूज सीखते हैं बेटा। सबसे पहले इसका यूज सीखेंगे किसमें, रिंग में, ठीक है ना। रिंग में यूज सीखेंगे भैया, किसमें सीखेंगे, रिंग में यूज सीखेंगे। रिंग में इसका क्या यूज है, मान लो आपके पास रिंग है, रिंग मेरे पास भी रिंग है भाई, आपको पता है मेरे पास भी रिंग है, ये रही रिंग, टिन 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 टिन, कहाँ गई, निकल नहीं रही, बहुत मजबूत बॉन्ड है भाई। हाँ फंस चुकी है रिंग, मेरी उंगली पे रिंग फंस चुकी है, अब निकल नहीं पाएगी। रिंग रिंग रिंगा रिंग रिंग रिंगा रिंग रिंग रिंगा रिंगा रिंग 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 रिंगा। सुनो, रिंग एक्स वाई प्लेन में है, ठीक है ना, रिंग एक्स वाई प्लेन में है, तो मेरे को बताओ I X plus I Y is equals to I Z होगा। अब परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया तो सभी को पता है बेटा, ये पता है ना कि रिंग का moment of inertia perpendicular axis के अबाउट एम आर स्क्वायर होता है। बोलो भैया, रिंग का moment of inertia perpendicular axis के अबाउट एम आर स्क्वायर होता है। मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ रिंग फंस गई है, तुम लोग बोल रहे हो सर आप भी फंस गए। <laughs> मुझे, मुझे उम्मीद थी कि कोई ना कोई ऐसा, आ, बोलेगा जरूर, इसीलिए मैंने वर्ड अधूरा छोड़ दिया था, है ना, इसीलिए छोड़। बट मैं ऐसा नहीं फील करता हूँ, ये तो आप कह रहे हो भाई, मैंने थोड़ी बोला, ना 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 ना, मैंने नहीं बोला, आपने बोला। अरे मैं कहाँ बोला, मैं बोला कि वो बोला, वो बोला कि मैं बोला कि यही तो मैं बोला, पर मैंने ये नहीं बोला भाई, ये आपने बोला है ना। हाँ, I X plus I Y is equals to M R square, ठीक है ना। एक्स और वाई एक्सिस की जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है उसका जो सम है वो एम आर स्क्वायर है, ठीक है, ये तो हमें पता है। अच्छा एक बात बताओ, क्या रिंग आपको चारों तरफ से सिमेट्रिकल नजर आ रही है? अगर इस रिंग को मैं एक्स एक्सिस में काटूं दो हिस्सों में, या वाई एक्सिस में दो हिस्सों में काटूं, तो क्या कोई फर्क नजर आ रहा है? देखो अगर मैं एक्स एक्सिस में दो हिस्सों में काटता हूं इसको, ठीक है ना, एक्स एक्सिस से मैं इसको दो हिस्सों में काटता हूं तो ऊपर नीचे एक जैसे हिस्से बनेंगे, ठीक है ना। क्या वैसे ही हिस्से वाई एक्सिस से काटने पे भी बनेंगे? बताओ भाई, क्या वैसे ही हिस्से वाई एक्सिस से काटने पे भी बनेंगे?
भाई जैसे हिस्से एक्स एक्सिस पे काटने पे बन रहे हैं, क्या वैसे ही हिस्से वाई एक्सिस पे काटने पे भी बनेंगे? हाँ बनेंगे, बिल्कुल सेम। इसका मतलब रिंग सिमेट्रिकल है। रिंग क्या है? सिमेट्रिकल है। देयरफॉर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में कोई फर्क नहीं होगा। जेड में तो फर्क है, जेड तो परपेंडिकुलर वाली है, ठीक है ना, लेकिन आई एक्स और आई वाई दोनों क्या होंगे? बराबर होंगे, ठीक है ना, क्योंकि सिमेट्री है तो आई एक्स और आई वाई दोनों बराबर होंगे। तो इसको मैं लिख सकता हूं टू आई एक्स, है ना, इसको मैं लिख सकता हूं I X plus I X is equals to M R square. तो ये बन गया two I X is equals to M R square. तो मेरे पास आई एक्स की वैल्यू आ गई, मेरे पास आई एक्स की वैल्यू आ गई that is M R square by two, और यही जो है आई वाई की वैल्यू है, यही जो है आई वाई की भी वैल्यू है, क्योंकि आई एक्स और आई वाई जो है वो सेम है, तो दोनों की वैल्यू सेम है, ठीक है जी, M R square by two. ये अब बच्चे सोच रहे होंगे कंफ्यूज मत हो जाना बेटा, सर ये तो डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है। बिल्कुल होता है, मैं मना नहीं कर रहा, ये डिस्क का होता है, होता है। रिंग का सर एम आर स्क्वायर होता है, तो आपने रिंग में sir M R square by two क्यों लिखा? बेटा ये एक्सिस अलग है, एक्सिस अलग है, ठीक है ना। ये एक्सिस कौन सी है ये सुनो, इसको कैसे कैसे आपके सामने बोल के आ सकता है क्वेश्चन, वो बता रहा हूं, ठीक है ना। आपके सामने कैसे आएगा, moment of inertia of ring about an axis in the plane of the ring, ring के प्लेन में ही है, रिंग के प्लेन में ही है, and passing through its centre, and passing through its centre. मैं प्रॉपर वर्डिंग लिख के बता रहा हूं बेटा, प्रॉपर वर्डिंग लिख के बता रहा हूं कि कैसे सवाल आ सकता है, and passing through its centre. बोलो क्लियर हुआ? Moment of inertia about an axis in the plane of the ring and passing through its centre. Moment of inertia of a ring about an axis passing through its centre, है ना, मतलब about, uh, of the ring about an axis in the plane of the ring and passing through the centre. Ring के प्लेन में ही है, एक्स और वाई एक्सिस दोनों रिंग के प्लेन में है और सेंटर से पास कर रही है। या फिर ऐसे लिख के आ जाएगा सर, और क्या लिख के आएगा, और लिख के आएगा कि moment of inertia of ring about diametrical axis. बोलो ये भी सेम बात ही बोली है क्या मैंने? क्या एक्स और वाई एक्सिस दोनों इसका डायामीटर हैं कि नहीं है? बता दो मेरे को यार। क्या एक्स और वाई एक्सिस दोनों इसका डायामीटर हैं या नहीं है? बता दो। क्या एक्स एक्सिस रिंग का डायामीटर है? बिल्कुल है भाई, ये सेंटर ऑफ मास से पास कर रहा है या सेंटर से पास कर रहा है, वो बोल देते हैं इसको। वाई एक्सिस भी इसके सेंटर से पास कर रही है, है ना, सेंटर से पास कर रही है और इसी के प्लेन में है। क्या इसको डायामेट्रिकल एक्सिस बोल सकते हैं? हाँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बोल सकते हैं। तो क्वेश्चन आपको बदल बदल के जैसे मर्जी पूछा जा सकता है, आपको घबराना नहीं है रे, ठीक। तो ध्यान रहेगा। हम्म, तो अब चलो मैं आपको फिगर बना के दिखाता हूं। देखो थोड़ा सा अलग व्यू से, ये रिंग बनाई है मैंने, ठीक है ना। ये क्या बनाई है सर? रिंग। ये इसका सेंटर और ये वाली एक्सिस रिंग के परपेंडिकुलर है, तो इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया है एम आर स्क्वायर। और जो एक्सिस रिंग के प्लेन में है, ये देखो एक एक्सिस और बना रहा हूं जो रिंग के प्लेन में है और सेंटर से ही पास कर रही है, रिंग के प्लेन में है और सेंटर से ही पास कर रही है, उसके अबाउट आंसर क्या होगा? M R square by two. बोलो याद रह जाएगा? रिंग के प्लेन में ही और जो सेंटर से पास कर रही है, ऐसे रखी है रिंग, ऐसे रखी है रिंग, एक एक्सिस ये है बेटा रिंग के प्लेन के परपेंडिकुलर और सेंटर से पास कर रही है एम आर स्क्वायर। अब एक एक्सिस रिंग के प्लेन में ही है, ये पेन ऐसे रखा था ना मैंने, ये पेन ऐसे रखा था, ऐसे रख दिया, ऐसे रख दिया, दिख रहा है? पेन नहीं दिख रहा होगा, अगर थोड़ा बहुत दिख रहा है तो देख लो। ऐसे रख दिया, रिंग के प्लेन में ही रख दिया भाई, रिंग के प्लेन में ही रख दिया। तो उसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा? M R square by two. अच्छा जी, अब आप मेरे को एक सवाल का जवाब दीजिएगा, ठीक है ना। हम्म, सवाल का जवाब देना, ठीक है। सुनो, एक एक्सिस वाई है और एक वाई डैश है, एक एक्सिस वाई है और एक वाई डैश है, दोनों में एंगल थीटा है, रिंग का मास एम है, रेडियस are है, ठीक है ना। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। I Y is equals to I Y dash, दोनों बराबर हैं क्या? I Y is equals to cos square theta into I Y dash, I Y is equals to sine square theta into I Y dash, या none of these. Y axis और एक Y dash axis, Y axis और वाई डैश एक्सिस, ये रिंग है, ठीक है ना, रिंग है, तो आपको आंसर बताना है। बताइए भैया कौन सा ऑप्शन सही है, कौन सा ऑप्शन सही है? सोचो, थोड़ा दिमाग लगाओ, थोड़ा दिमाग लगाओ। और ये भी सोच लेना, मैं जानबूझ के ऐसे ऑप्शन रखता हूं ताकि आप गलत कर सको। ये भी सोच लेना भाई, मैं जानबूझ के ऐसे ऑप्शन रखता हूं ताकि आप गलत कर सको। हम्म, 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 हम्म। चलो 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 चलो, देखो बेटा एक बात बताओ, ये दोनों ही तो रिंग के डायामीटर हैं, मेरे को बताओ कोई फर्क है क्या? ये दोनों ही एक्सिस रिंग के प्लेन में है, ये भी डायामीटर है रिंग का। अगर मैं इसे बोलूं, ध्यान से सुनना मेरी बात, क्या ये वाला रिंग का डायामीटर नहीं है? बताओ भाई, क्या दोनों ही रिंग के डायामीटर नहीं है क्या? है, दोनों ही डायामीटर है भाई। इसमें ये भी डायामीटर है और ये भी डायामीटर है, बोथ आर डायामीटर्स।
दोनों के अबाउट एक ही बात है बेटा, एक ही बात है, कोई फर्क नहीं है। ये भी डायमीटर है, ये भी डायमीटर है, एक्स एक्सिस भी डायमीटर है। अगर आपसे एक्स एक्सिस से बोल दे तो भी आंसर सेम ही तो आता। एक्स एक्सिस भी डायमीटर है, वाई एक्सिस भी डायमीटर है, ठीक है ना। अगर आप कोई नई एक्सिस बना दोगे वो भी डायमीटर है, ये भी डायमीटर है, ये भी डायमीटर है, ये भी डायमीटर है, ये भी डायमीटर है, सारी डायमीटर्स है, सारी की सारी, और इसी के प्लेन में है, इसी के प्लेन में है। सबकी वैल्यू बराबर है बेटा, सबकी वैल्यू बराबर है, सबकी value M R square by two है, सबकी value M R square by two है भाई। रिंग के प्लेन में उसके सेंटर से पास करने वाली एक्सिस डायामीटर ही होगी, और क्या होगी, सब डायामीटर है। ये भी, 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 सब, सबका आई क्या होगा, सेम होगा भाई। वो रॉड वाला फॉर्मूला मुझे पता है, ये मैंने साइन स्क्वायर थीटा इसीलिए लिखा था, ठीक है ना, मैंने साइन स्क्वायर थीटा इसीलिए लिखा था, मुझे पता था आप गलत करोगे, पता था, इसीलिए सी ऑप्शन में भारी वोट पड़े हैं, है ना, क्योंकि आपने रॉड वाला कंसेप्ट लगा दिया होगा, ठीक है ना। वो कंसेप्ट सिर्फ रॉड के लिए ही है बेटा, ये याद रखना, वो कंसेप्ट सिर्फ रॉड के लिए ही है, इसमें ऐसा नहीं है। इसमें सर क्यों ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सारी कोई भी एक्सिस देख लो, क्योंकि रिंग के पास सिमेट्री है। पता क्या है ऐसा क्यों हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि रिंग के पास सिमेट्री है, चाहे जैसे मर्जी काटो, रिंग के दो हिस्से एक जैसे ही होंगे। भाई आप सोचो, मेरी बात सोचो, ठीक है ना, मैं वाई एक्सिस पे काट रहा हूं इसको, मैं वाई एक्सिस से रिंग के दो हिस्से कर दिए मैंने। अब आप कहोगे कि सर वाई डैश में करके बताओ, क्या एक जैसे हिस्से नहीं बनेंगे क्या, बताओ मेरे को, क्या वैसे ही हिस्से नहीं बनेंगे जैसे वाई में काटने पे बने हैं? वैसे ही तो बन रहे हैं। यहां पे semi circle, semi circle, semi circle, semi circle, same ही तो कंसेप्ट बन रहा है। ठीक है जी, बढ़िया। हाँ, यहाँ पे थीटा का कोई यूज नहीं है, ये फालतू में मैंने आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया था, और साइन स्क्वायर थीटा का ऑप्शन मैंने और कंफ्यूज करने के लिए आपको दिया था ताकि आप गलती कर सको। मैं आपसे गलती करवाना चाहता था भाई, ये मेन मोटिव था मेरा यहाँ पे। जी हाँ, मैं ऐसा ही हूं यार, ऐसा ही हूं मैं। बचपन में मेरे से भी बहुत गलतियां करवाई गई हैं, तो मैं सोच रहा हूं कि अब आप क्यों बचो, है ना, आप क्यों बच पाओ भाई। अब मेरे से गलतियां करवाई गई हैं तो आपसे भी तो करनी चाहिए ना, आप भी तो करोगे गलतियां, क्योंकि अभी गलतियां कर लोगे तो अच्छा है, एग्जाम में जाके गलतियां होंगी तो फिर बुरा हो जाएगा, और बुरा हो जाएगा, ध्यान रखना इस बात का। अब सुनो आगे, क्वेश्चन है, moment of inertia of ring about an axis tangent to the ring, tangent to the ring, ring के टेंजेंट है, एंड पहला part perpendicular to the plane of ring, perpendicular to the plane of ring, और दूसरा पार्ट है in the plane of the ring, in the plane of the ring, ring के प्लेन में, ठीक है जी, रिंग के प्लेन में। देखो ध्यान से, देखो ध्यान से भाई, पढ़ लो सवाल को, पढ़ लो सवाल को। मास एम है, रेडियस आर है, ठीक है जी, मास एम रेडियस आर। सवाल पढ़ लिया, सवाल पढ़ लिया, हाँ ए पार्ट पढ़ो अब, पहला ए पार्ट पढ़ो। ऐसी एक्सिस, देखो मैं डायग्राम बनाता हूं आपके सामने, आपके सामने सामने डायग्राम बनेगी और आप बड़ी आसानी से आंसर दे दोगे, ठीक है, बड़ी आसानी से। ये वाली एक्सिस की बात हो रही है बेटा, ये वाली एक्सिस की बात हो रही है। रिंग के प्लेन के परपेंडिकुलर, रिंग के प्लेन के परपेंडिकुलर और tangent to the ring, ring के प्रति टेंजेंट, यहां से टच करती हुई जा रही है रिंग को, यहां से रिंग को टच करती हुई जा रही है। देखो जरा डायग्राम समझ में आई, मैं किस एक्सिस की बात कर रहा हूं, डायग्राम समझ में आई कि नहीं आई? देखो ध्यान से, ये रिंग है, ये एक्सिस इसके सेंटर से पास कर रही है, इसको सेंटर मान लो, ये एक्सिस इसके सेंटर से पास कर रही है, ठीक। एक एक्सिस है जो इसके किनारे से पास कर रही है, है तो परपेंडिकुलर ही, देखो इस पेन को देखो, रिंग के परपेंडिकुलर है, रिंग के परपेंडिकुलर है, लेकिन किनारे से पास कर रही है। कहां से पास कर रही है? किनारे से। कहां से? किनारे से, किनारे से पास कर रही है। क्लियर हो रही है बात? हाँ।
समझ में आनी चाहिए बेटा बात। टेंजेंट मतलब किनारे से टच करती हुई जा रही है। अच्छा, अब रिंग के अबाउट जो परपेंडिकुलर एक्सिस है, मतलब ये दोनों ही एक्सिस आपस में पैरेलल हैं क्या, जरा चेक करना। सर ये दोनों एक्सिस आपस में पैरेलल हैं क्या? यस। तो अगर दोनों एक्सिस आपस में पैरेलल हैं तो क्या सर फॉर्मूला लगा सकते हैं क्या? यस, बिल्कुल लगा सकते हैं। इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है आईसीएम और इसका आई, ठीक है, क्या होगा ICM that is M R square, ring के प्लेन के परपेंडिकुलर सेंटर से जो एक्सिस पास करती है उसका फॉर्मूला एम आर स्क्वायर होता है, प्लस एम इंटू दोनों के बीच का distance that is R, that is R. तो ये बन गया two M R square, answer आ गया। Answer is two M R square of the A part. ये ए पार्ट का आंसर है बेटा, बोलो क्लियर हुआ? ए पार्ट का आंसर क्लियर हुआ? हाँ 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 हाँ, अरे आसान है यार। अच्छा दूसरा सवाल अलग है। दूसरे सवाल में वो जो टेंजेंट है वो रिंग के ही प्लेन में है। दूसरे सवाल में, दूसरे का आंसर बताओ बेटा मेरे को, कमेंट करके बता दो यार। दूसरे पार्ट का आंसर बता दो, कमेंट करके बता दो। उसमें जो एक्सिस है वो रिंग के प्लेन के परपेंडिकुलर है, रिंग के प्लेन के परपेंडिकुलर है भाई। चलो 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 चलो, अरे छोड़ दूँगा, जल्दी छोड़ दूँगा, ठीक है ना। इस पे फिर डिस्क के क्वेश्चन करवा के फिर छोड़ दूँगा, ठीक है। ज्यादा लंबा नहीं पढ़ाऊँगा यार, आपको ज्यादा टॉर्चर नहीं करूँगा। हाँ बस इसके बाद रिंग के बाद एक दो क्वेश्चन हम डिस्क के कर लेंगे, ठीक है ना। रिंग के बाद इसी थ्योरम्स पे डिस्क के क्वेश्चन कर लेंगे, फिर छोड़ दूँगा, ठीक है। हम्म, ज्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, don't worry. मुझे पता है यार, मैं समझता हूँ आपकी भावनाओं को, मैं समझता हूँ, ठीक है ना। हाँ इसमें जो बात हो रही है बी पार्ट में, कौन सी एक्सिस है ये समझना। ये वाली एक्सिस रिंग का ही प्लेन है, रिंग का खुद का प्लेन है, और इसमें जो एक्सिस उसको टेंजेंट बनाती हुई जा रही है, रिंग के ही प्लेन में। बेटा फ़र्क समझ रहे हो? देखो, कहाँ रहा? इसको मेरा जो मोबाइल है, ये प्यारा प्यारा मोबाइल, इसको रिंग मानो, ठीक है ना? प्यारे प्यारे मोबाइल को रिंग मानो। पहला क्वेश्चन पहला पार्ट तो ये था, समझ गए? पहला पार्ट ये था, इसके किनारे से टच हो रहा है, किनारे से टच हो रहा है, लेकिन मोबाइल के परपेंडिकुलर है, समझ गए? ओके। दूसरे में क्या था, किनारे से टच हो रहा है और मोबाइल के प्लेन में है, देखो जरा। दूसरे में क्या है, मोबाइल से टच हो रहा है और, है ना, मोबाइल से टच हो रहा है, किनारे से टच हो रहा है, किनारे से टच हो रहा है मोबाइल के, और मोबाइल के ही प्लेन में है। समझ गए? फ़र्क समझ गए? दोनों क्वेश्चंस का फ़र्क समझ गए? ये पहला पार्ट है, ये पहला पार्ट है, ये दूसरा पार्ट है। हम्म I think अब समझ जाना चाहिए भाई आप। इसमें अब, इसमें सर पैरेलल एक्सिस थ्योरम कैसे लगाएँ? आ जाओ। अब ये तो हमें पता है, रिंग के प्लेन में ही, रिंग के प्लेन में ही जो सेंटर वाली एक्सिस है, सेंटर को ओ बोल देता हूँ, इसको आईसीएम, इसको आई। अब लगाएँगे ये फॉर्मूला, अब फॉर्मूला लगाएँगे। इसमें आईसीएम की वैल्यू क्या रखोगे बेटा? इसमें आईसीएम की वैल्यू क्या रखोगे? एम आर स्क्वायर नहीं रखोगे? ना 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 M R square by two, ये देखो, ये वाली रखोगे भाई। रिंग के प्लेन में, रिंग के प्लेन में ये देखो M R square by two ये रखोगे, है ना? प्लस पैरेलल एक्सिस थ्योरम आप लगाओगे, एम इंटू डिस्टेंस, दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है? आर, तो प्लस एम आर स्क्वायर, ठीक है ना? एम आर स्क्वायर कॉमन आ गया, one by two plus one, one by two में वन ऐड करोगे तो three by two M R square बन जाएगा। ये आपका आंसर है सेकंड पार्ट का। बोलो क्लियर हुआ? बोलो सही है जी? हम्म आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, आगे डिस्क के भी सवाल कर लेते हैं कुछ, ठीक है ना? कुछ सवाल डिस्क पे कर लेते हैं, फिर आपको छोड़ दूँगा, ठीक है? यस यस, डिस्क पे आ जाओ।
डिस्क के केस में बेटा ध्यान से सुनना, यही चीज सेम कंसेप्ट मैं डिस्क के केस में लगाता हूं। ये देखो, ये डिस्क है, इसमें मैं सेम परपेंडिकुलर एक्सिस वाला कंसेप्ट लगाऊंगा, आई एक्स, आई वाई और I Z. I X plus I Y मिला के I Z बन रहा है, और I Z की वैल्यू होती है M R square by two. Disc में बेटा M R square by two होती है I Z की वैल्यू, पता है सबको। तो इसमें भी सिमेट्री है, इसमें भी सिमेट्री है, तो क्या बनेगा, I X plus I X is equals to M R square by two. तो ये बन गया two I X is equals to M R square by two. इसका मतलब आई एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, M R square by four, या फिर आई वाई को भी यही कह सकते हैं। जैसे रिंग में सिमेट्री होती है, ठीक है ना, जैसे रिंग में सिमेट्री होती है वैसे ही यहां पे है। तो moment of inertia of disc, इसको कैसे बोलेंगे बेटा, moment of inertia of disc about, about an axis in the plane, in the plane and passing through centre, passing through centre. समझ गए? रिंग की जगह डिस्क आई है, उसमें क्या हुआ था, रिंग का एम आर स्क्वायर होता है, फिर आधा हो जाता है M R square by two. इसमें क्या होता है, M R square by two पहले से ही होता है और फिर उसका भी आधा हो जाता है M R square by four. या फिर ऐसे कह दो डायमेट्रिकल एक्सिस, या फिर सिंपली बोल दो कौन सी एक्सिस, डायमेट्रिकल, डायमेट्रिकल एक्सिस। बोलो क्लियर हुआ? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ भाई? क्लियर हुआ? डायमेट्रिकल एक्सिस। अब मैं आपको समराइज कर देता हूं, समराइज करता हूं। एक तरफ रिंग लिखता हूं, याद रहेगा आपको, ठीक है ना। एक तरफ रिंग लिखता हूं और एक तरफ डिस्क लिखता हूं, ठीक है ना। यहां पे बॉडी की बात करते हैं, ठीक है ना, और यहां पे कौन सी एक्सिस है ये, परपेंडिकुलर एक्सिस, ये प्लेनर एक्सिस, ये प्लेनर एक्सिस।
परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है एम आर स्क्वायर और डिस्क का है M R square by two. जो प्लेनर एक्सिस, जो इन द प्लेन है, वहां पे रिंग का फॉर्मूला है M R square by two और डिस्क का है M R square by four. देखो क्या दोनों आपको याद रहेंगे? याद रहेंगे? देख लो भाई। परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है एम आर स्क्वायर और डिस्क का है M R square by two, और प्लेनर एक्सिस में रिंग का है M R square by two और डिस्क का है M R square by four. बोलो क्लियर हुआ? हाँ, बस एक दो अब आसान आसान से सवाल हैं वो जो मैं आपसे पूछ रहा हूं, बता देना आंसर, ठीक है। सुनो, moment of inertia of disc, moment of inertia of disc about an axis, about an axis passing through its rim, passing through, passing through its rim and perpendicular to disc, and perpendicular to it, perpendicular to the plane of disc या डिस्क कह लो, सिंपली भी डिस्क कह दोगे, प्लेन ऑफ डिस्क भी कह दोगे, एक ही बात है। डिस्क के प्लेन के परपेंडिकुलर है और उसके रिम से पास कर रही है, किनारे से। डिस्क के प्लेन के परपेंडिकुलर है और उसके किनारे से पास कर रही है। बहुत छोटा क्वेश्चन है, कमेंट करके बता दो फटाफट। इतने मैं फिगर बना देता हूं, आप लोग कमेंट कर दो, इतने मैं आप लोगों के लिए फिगर बना देता हूं कि इसका मतलब क्या है। हम्म, ये है डायग्राम बेटा, ये है डायग्राम, आपको देख के पता चल ही गया होगा, ठीक है ना। ये डायग्राम है, जो एक्सिस है वो इसके किनारे से पास कर रही है। रिम का मतलब होता है किनारा, रिम का मतलब होता है किनारा, मतलब टेंजेंट।
रिम या टेंजेंट, बस ये यही वाला क्वेश्चन है बेटा। ये जो ए पार्ट हमने किया था ना, जो ए पार्ट किया था वही सवाल है, बस उसमें रिंग थी, इसमें डिस्क है, बस वही फर्क है। इसमें रिंग थी, इसमें डिस्क है। मैंने थोड़ी सी वर्डिंग चेंज कर दी, वहाँ पे मैंने टेंजेंट लिख दिया था खुद, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी वर्डिंग चेंज कर दी, क्योंकि वर्डिंग चेंज करके क्वेश्चंस आते हैं बेटा, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने लिखा पासिंग थ्रू रिम, ताकि आपको हर टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाए, इसलिए मैं जानबूझ के वर्डिंग चेंज कर रहा हूँ, जानबूझ के चेंज कर रहा हूँ भाई। तो अब आप डिस्क के लिए फॉर्मूला लगाओगे I is equals to ICM plus M D square, ठीक है ना। ये आईसीएम हो गया और ये आई हो गया। तो डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आईसीएम क्या होता है, M R square by two plus इनके बीच का डिस्टेंस कितना है आर, तो प्लस एम आर स्क्वायर। कितना आंसर आ गया बेटा, three by two M R square, three by two M R square. बोलो क्लियर हुआ? क्लियर हो गया? बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया। समझ में आना चाहिए भाई, प्रॉपर क्लैरिटी से समझ में आना चाहिए। ओके जी, बस ये लास्ट क्वेश्चन है बस, ठीक है ना। इसका आंसर बता दो। सीबीएसई ऑल इंडिया पीएमटी 1999 में आया था, लास्ट है बस, उसके बाद आज आपको छोड़ दूँगा, ठीक है ना। हम्म, हाँ भाई सोच लेता हूँ मैं, अच्छा सोच लेता हूँ आपके लिए, है ना। इतना बुरा इंसान भी नहीं हूँ, ठीक है बुरा हूँ लेकिन इतना बुरा नहीं, बुरे में भी तो टाइप होते हैं ना। हम्म, छोड़ दूँगा, छोड़ दूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। पोल ऑन कर दूँ, पोल ऑन कर दूँ, लो देखो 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 देखो, ये वर्ल्ड कप वाली सेरेमनी आज है क्या? है भाई, ये जो वर्ल्ड कप हो रहा है अपने भारत में। सर आपका पेशेंस लेवल बहुत है, शुक्रिया भाई। अगर इसका आधा भी मिल गया तो नीट क्रैक हो जाएगा। <laughs> अच्छा कल है, कल होगी यार। हाँ मैं वही सोच रहा था आज तो नहीं है यार, होती तो मैं जरूर देखता। देखो यार सवाल क्या है, the moment of inertia of a disc of mass m and radius r about a tangent to its rim, उसके किनारे को टेंजेंट है और इसके प्लेन में ही है बेटा, डिस्क के प्लेन में ही है, डिस्क है, ठीक है जी, डिस्क है और डिस्क के प्लेन में ही है, डिस्क के प्लेन में ही है भैया, ये वाली समझ रहे हो, ये वाली, ये पूछा गया आपसे, डिस्क के प्लेन में ही है, तो क्या करोगे, I is equals to ICM plus M D square. ICM कितना है, M R square by four, ये वाला यूज करोगे बेटा, ये वाला, ये वाला दिख गया, हाँ, प्लस एम डी स्क्वायर दोनों के बीच का डिस्टेंस आर, ठीक है, तो फोर एलसीएम आ गया, M R square plus four M R square, यानी कि कितना बन गया, five by four M R square, five by four M R square, ये आपका आंसर है भाई। कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ, फोर्थ आया ना, हाँ डी। बेटा क्या कर रहे हो बेटा, ये क्वेश्चन पिछले वाला क्वेश्चन नहीं है, उसमें क्या था फर्क समझो, परपेंडिकुलर टू द प्लेन, ठीक है ना, इसमें क्या है इन इट्स प्लेन, देखो वर्डिंग देखो, इन इट्स प्लेन, और डिस्क की बात हो रही है, रिंग की बात नहीं हो रही, ठीक है ना, रिंग की बात नहीं हो रही है ना, हाँ चलो भाई, I hope, uh, that is clear to you. चलो बाकी बॉडीज के लिए बाद में बात करेंगे, ठीक है ना, कल ही कर लेंगे। हम्म, पहले तो मैं होमवर्क आपको बता दूँ, होमवर्क वही है बेटा, पिछले वाला ही है, इसको हटा रहा हूँ क्योंकि मैं सोच रहा था कि चलो आपको और करवा दूँगा आज, लेकिन कोई बात नहीं, इतना ही रखते हैं, ठीक है ना, इतना ही रखते हैं। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये होमवर्क है आपका। हाँ जिसको जाना है जा सकता है, जिसको जाना है जा सकता है। मैं डाउट्स देख लेता हूँ। हम्म, अच्छा लीडर बोर्ड दिखा दूँ। स्वयं अक्र प्रभा मुस्कान स्वयं, फिर से अच्छा नाम अलग है, स्वयं बागड़े, प्रतीक, आदिल, प्रेरणा, रोहित, दिशा एंड पल्लवी। बहुत बढ़िया, आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ, है ना, और जो टॉप टेन में आए हैं और बाकी सभी को भी, ठीक है जी, कोशिश की है आपने, बहुत अच्छी बात है। तो चेंज होता ही रहता है, टॉप टेन तो चेंज होता रहता है। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, ठीक है ना। हाँ डाउट्स देख लेता हूँ मैं। यस्टरडे थ्री साइंटिस्ट, हाँ बेटा न्यूज़ मैं पढ़ नहीं पाया, न्यूज़ पढ़ नहीं पाया, लेकिन मैं पढ़ूँगा। हाँ तीन साइंटिस्ट को नोबेल प्राइज़ मिला है भाई, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत गर्व की बात है, फिजिक्स वालों के लिए बहुत गर्व की बात है। बेटा जल्दी छोड़ दिया यार, जल्दी छोड़ दिया। और जो लोग भी देख रहे हैं तो भाई अपने भाई बहनों को भी बता दीजिएगा कि भाई आज की क्लास देख लें, क्योंकि नहीं तो फिर कल की क्लास में परेशानी आएगी, है ना। हाँ क्योंकि आगे फिर हम इसी से कंटिन्यू करेंगे, है ना, तो ये चीज़ें तो दोबारा नहीं पढ़ेंगे, तो यहीं से कंटिन्यू करेंगे, तो ध्यान रखना, ठीक है। सर पहले वाले लेक्चर में, हाँ बेटा वो मैं अभी चेंज करवाता हूँ बात करके, ठीक हो गई बेटा क्लास ख़त्म। Okay okay okay, last slide. अच्छा ये बेटा इसमें क्या है कि बेसिकली आपके पास ये पूछा गया था कि एक बॉडी से बहुत सारी एक्सेस पास कर रही हैं, तो ऐसा एक्स का कोऑर्डिनेट बताओ, ऐसा एक्स का कोऑर्डिनेट बताओ, मतलब एक्स का ये वाला कोऑर्डिनेट होगा या ये वाला होगा या ये वाला होगा या ये वाला होगा, जिसके about moment of inertia minimum हो, ठीक है ना। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया की दे रखी है इक्वेशन, ये एक्स पे डिपेंड कर रहा है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो अगर एक्स पे डिपेंड कर रहा है तो आपको मिनिमम बताना है, तो उसके लिए इसको डिफरेंशिएट करो, इज इक्वल टू जीरो रख दो, मैक्सिमम मिनिमम कॉन्सेप्ट। डिफरेंशिएट करो, four x minus four, differentiate करके एक्स की वैल्यू वन आ गई, खत्म, सवाल खत्म। बोलो भैया, ठीक है जी। हम्म, गुड आफ्टरनून। अच्छा मैच कल से है, सेरेमनी आज है। अच्छा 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 अच्छा, ओके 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 ओके।
बेटा आज का लेक्चर आज ही देखना है, क्योंकि नहीं तो कल समझ में नहीं आएगा फिर मोमेंट ऑफ इनर्शिया, क्योंकि और भी सवाल करने हैं ना। बेटा टेस्ट को एनालाइज करना शुरू करो, अगर ऐसे प्रॉब्लम आ रही है तो टेस्ट एनालाइज करना शुरू करो। और या तो सिलेबस की प्रॉब्लम होगी कि आप उतना जो है तेज़ी से नहीं कर पा रहे हो, है ना, या फिर टेस्ट एनालिसिस आप नहीं कर रहे हो, तो दो ही चीज़ें होंगी। तो दोनों में से देखो आपकी प्रॉब्लम कौन सी है, ज़रूर सॉल्यूशन मिलेगा आपको, ठीक है। सर टेस्ट सिलेबस में मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी आएगा? नहीं, आ, यही आएगा सेंटर ऑफ मास वाला जो चैप्टर है पिछला, और उससे पिछला वर्क एनर्जी वाला, ठीक है। सर डीपीपी के सोल्यूशन सॉल्व नहीं हो रहे, प्लीज़ हेल्प मी। बेटा सोल्यूशन तो मैं देता हूँ साथ में, है ना, सोल्यूशन तो मैं देता हूँ साथ में, उसको रेफर करो बिल्कुल। डिस्क वाला थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए, लास्ट वाला। अरे बेटा ये डिस्क के ही प्लेन में है, जो ये एक्सिस है ये डिस्क के ही प्लेन में है भाई, और उसके किनारे से पास कर रही है, टेंजेंट टू the rim किनारे से पास कर रही है, ठीक है ना, डिस्क के परपेंडिकुलर नहीं है। ये पिछले वाले क्वेश्चन में डिस्क के परपेंडिकुलर थी एक्सिस, इस क्वेश्चन में डिस्क के परपेंडिकुलर नहीं है भाई, ठीक है ना, प्लेन में है, उसी के प्लेन में है। तो ये वाला प्लेनर वाला फॉर्मूला डिस्क का M R square by four होता है, उसमें एम डी स्क्वायर ऐड कर दो, यानी कि एम आर स्क्वायर ऐड कर दो, तो five by four M R square बन जाएगा, ठीक। चलो भाई आप आराम करो, ठीक है ना, थोड़े फ्रेश व्रेश हो जाओ, चाय वाय पी लो बढ़िया से, और उसके बाद थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद फिर पढ़ने बैठ जाओ, क्योंकि आ, साल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो बहुत ज़रूरी है कि आप जो है अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और देखते रहिए। कल मिलते हैं, तो इस लेक्चर को रिवाइज़ करके आइएगा, आज के दोनों लेक्चर्स को रिवाइज़ करके आइएगा, ताकि हम अच्छे से अगला लेक्चर जो है वो पढ़ पाएँ। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, जय हिंद।